हेलो गाइस, I hope आप सभी अच्छे होंगे, तो आज हम करने वाले हैं BPSC 133 Block 4 Unit 7, that is Political Parties and Political System, ठीक है? इंट्रड़क्शन मैंने स्किप कर दिया क्योंकि कुछ स्पेसिफिक नहीं था, आप आगे भी पढ़ सकते हो, हम आजाते हैं डारिक Political Parties के उपर, अब Political Party को है? Political Party वो जो gather करती है, people, या फिर common interest के लोगों को, मतलब, एक common lines पे gather करती है, उनको mobilize करती है, और एक popular opinion में shape करती है, बनाती है, मतलब, अलग-अलग लोगों को एकटा करती है, जिनके common interest है, common line पे वर जोर सकते हैं, और then उनको, मतलब, उनको एक group, एक संगतन मनाती है, and then उसको lead करती है, अब उनके supporters के भिहाब पे जो function करती है, वो होती हो political party, ठीक है, however, अगर आप तिल mid 19th century, मतलब, mid 19th century के पहले के टाइम का आप देखो, मतलब, उतने टाइम तक, तो वो ने ज्यादा, मतलब, एक harmful entities के तरह देखा जाता था, और पोस करते थे, वो या फिर जो भी individual liberty, common good, इस चीज़ पर फोकस थी थी, पॉलिटिक्स के perspective पे ऐसा था, कि इसका मतलब है, एक continuity of organization, मतलब, political party का मतलब होगा, continuity in organization, या फिर एक manifest, ठीक है, या फिर एक permanent organization, जो कि एक local level पे बनाए गई है, for the public welfare, ठीक है, तीसरी definition है, self-conscious determination of a leader, मतलब, एक leader, जो कि national, local level पे, एक decision making power को hold कर दोई है, ठीक है, और अपने जो भी supporters है, उनके behalf पे function कर दीक है, next is, एक concern की तरह आप देख सकते है, एक part of the organization है, जो अपने followers की support से, या उनके vote से, ठीक है, अपनी power को और ज्यादा influence करती है, और अपनी जो, मतलब, इसको thinking है, अपनी जो ideology है, उस पे function करती है, ठीक है, कि कैसे achieve करना है, then हम आजाते है, functions of parties के उपर, तो 6 categories के अंतर में, जो function को denote करती है, सबसे पहले, जो भी political parties होती है, वो unite करती है, अलग-अलग sectional interest groups को, bridge करती है, जो भी हमारे geographical difference होती है, ठीक है, मतलब, हर state की, हर country की, अलग-अलग geographical difference है, तो उसके बीच में एक bridge का काम करती है, मतलब, एक connection की तरह काम करती है, और वो ensure करती है, कि जो law and order है हमारा, वो maintain रहे है, ठीक है, ये पहला function है, दूसरी चीज़े है, जो democratic government को ये ज़्यादा promote करती है, या फिर ये contribute करती है, कि democratic government हो, और वो किस तरीके से करती है, वो nominate करती है, अलग-अलग candidate को elections के जो लोग ही elect करते है, but then वही रखते है, मतलब, वो चहरा निकल के आता है, कि हाँ, इन्हें नॉमिनेट करना है, तो ये सारी चीज़े होते है, campaign वो organize करती है, ताकि वो danger को minimize कर सके, जादा से जादा लोगों तक पहुँच सके, और मतलब, हाँ, overall candidate को किस तरीके से promote करना है, ताकि वो election लड़े, और अपनी group के भिहाफ पे लड़े, ठीक है, next is, वो democratic government को एक structure voting choice में, मतलब, help करती है, like वो जो भी number of candidate होती है, ballot list पे, जहाँ पे आप vote करते हो, तो वो ballot list पे जितने मी number of candidate है, उसको reduce करती है, एक realistic chances जिनके है winning के, जैसे कि एक party ले लो कोई भी, और वह चारपास लोग यूँ ही कोई नहीं होते, वो वो लोग होते है, जो party को लगता है कि इनके chances ज़्यादा है, जीतने के जितने के ज़्यादा होते है, या तो उनके past election में बहुत ज़्यादा vote वगिराई है, या तो in future, हाँ वो आप हो सकते है, past, present, future, ये सारी चीज़े को दे legislative और executive के अंदर में, दोनों forms of government हैं उनके बीच में, ठीक है, next, ये help करती है, voters वगेरा को ताकि वो अपनी candidate चूज कर सके, alternative programs के थूँ जो भी उनका मन है, जो भी party के manifesto है, उसको study करे, and then अपनी choice के according, जो उनकी लग रहा है, कि हाँ ये चीज़े हमारे लिए beneficial है, या फिर overall beneficial है, उनको हो चूज करें, ठीक है, specific policies वगेरा vary करते है, candidate to candidate भी change होते है, election to election भी change होती है, तो that's not a big deal, ठीक है, then next is, भले ही victory, मतलब जीतना main होता है, या फिर सबसे पहला commandment होती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है, कि अगर कोई हार किया, तो उसके demise है, हमारे ही आपे, ज जाते हो, तो आप एक strong power लेके opposition में काम कर सकते हो, ताकि government, जो भी ruling party है, उन पे एक eye रख सोगे, एक नजर रख सको, ताकि वो proper function करें, तो ये चीज़े होते हैं, इसलिए भी बहुत important है political development, या फिर political parties, अब हम आजाते हैं, party and party system के उपर, party system जो होती है, वो represent करती है, पूर सारे मिला के, जब हम एक term में उनको पिरोते हैं, या फिर एक term उनको बोलेंगे, तो वो होगा party system, ठीक है, अब इसके अंदर में वो एक दूसरे के साथ, एक competitive struggle हमेशा बनी रहती है, सारे parties के रीज में, ताकि ये पता चल से कि कौन influence करने वाला है government को, ठीक है, बहुत सारे variation होते हैं, इसके अंदर में की functions वगएरा कैसी है, कितने number है political parties के एक system में, ये सारी चीज़े आती है, अगर आप Maurice Devenger की बात करो, तो उन्होंने जो classification है party system का, उसको दो category में बाटा था, सबसे पहला one party system, जहाँ पे एक one party system और dominant party system होती है, plurality party system, जहाँ पे two party system या multi party system होती है अब one party system का आपको idea भी हो गया होगा, ये सारी चीज़े मतलब Tom से ही पता चल जाती है, हम आजाते है two party system के उपर में, ठीक है, अब two party system के अरतम में major political party होगी, वो दो होगी, अब ऐसा नहीं है कि और सारे parties नहीं होगी, बद बहुत ही जादा minority, जो government तो hold बिल्कुल भी नही main power ही होगी, ठीक है, जो major political power होगी, जिनकी core values होगी, ये सारी चीज़े है, अब ये दोनो stable और powerful है, ठीक है, मतला एक दूसरे से ऐसा आप नहीं हो सकते हो, दोनो equally powerfully or permanent है, वो constant competition जो होती है, जो होती है, दोनों के बीच में हमेशा होगी, एक example लेले कि main parties में BGP और Congress है, क्य दो options हमारे पास main थे, ठीक है, तो उस period of time पे हमें कौन सा choose करें, इन दोनों के बीच में एक constant competition भी रहता था कि कौन जीतेगा, और दोनों के पास equal power थी, ठीक है, कहीं ना कहीं, फिर जो जीत जाए, वो second है, वो वाला सीनता, ठीक है, अब एक इससे, मतलब ऐसा भी हो सकता है थोड़े बहुत छोटे छोटे पार्टी से जो कि या तो एक दूसरे के साथ मिल जाती है, जो भी major political party है, उनके साथ मिल के coalition फॉर्म कर लेती है, या फिर ऐसा होता है कि वो वैसे ही काम करती है, एक pressure group की तरह, एक interest group की तरह, फंक्शन करती है, बट उनकी votes भी important है, क्योंकि इनके भी एक number होते है, तो वो भी voting करते है, ठीक है, तो यह सारी चीज़े, example आपको text वगेरा में आप पढ़ लोगे ना तो आपको मिल जाएगा, I don't think so, मेरे को explain करनी की जरुवत है, हम आजाते है, multi-party system के अधर में, अब multi-party system में बहुत जादा हम बहुत सारी number, large number of parties होत होते हैं, जैसे अभी के टाइम पर सारी parties, आम आनमी पार्टी, भारती जन्ता बार्टी, Congress, अब बहुत सारी parties होते हैं, ठीक है, अब इसमें parties वगेरा को कितनी seats मिल रही है, ताकि वो government form कर सके, वो सारी चीज़े देखी जाती है, अगर in case ऐसा होता है कि election के टाइम पर कोई तो एक्स्प्लें करने की ज़रत नहीं है, बाकि अगर फिर भी example चाहिए, तो टेक्स्ट में पढ़ लेना, ठीक है, हम आजाते हैं, वन पार्टी सिस्टम के अंदर में, तो वन पार्टी सिस्टम के अंदर में सिप एक पार्टी होती है, जो पावर होल्ड कर सकती है, बहु पार्टी से तो पास एक ही पार्टी है, मान लोग कि चाइना की अंदर में उनके लेडर जो है जो औरесяर joe को चेंज होसकते हैं, बाट पार्टी वही ready, पार्टी और सार्टी चाहिन नहीं हो सकती है, तो इस तरहीज़ने के में हम आजाते हैं, जो इलिए क tow जोंने के अंद होता है कि वह power में आए भले ही वह democratic traditions से rooted हो मतलग भले ही country democratic traditions को follow करती हो लेकिन फिर भी जो minorities party है वहां के वह चीज़े नहीं वह power में नहीं आ सकते ठीक है अब इनकी emergence जो influence होती है कुछ factors के वज़े से होती है हो सकता है कि mass support या popularity है हो सकता है historical lineage है उनका पहले की time से चलता आ रहा है या फिर बहुत जादा strong leadership strong organizations है बहुत सारे supporters है यह सारी चीज़ है इसके example में आए और से जो Congress का dominance था इंडिया में ठी के 1952 से 1967 तक लेके तो यह भी आप एक तरीके से dominant party बोल सकते हो उस period of time के लिए और अगर आप current times में BJP की scenario डेखो कि वह भी दो बार से जीत रही हो और आगे no idea बट यह जो है तो current line में BJP को भी एक example की तरह माना जा सकता है dominant party के लिए ठीक है तो यह वैसा होता है कि वह time to time चीज़ा change हो जाती है इसमें और यह सारे parties लड़ सकते है elections वगेर यह सारी चीज़ होती है ठीक है वह popularity के वज़े से होती है सारा then हम आ जाते है trends in evaluation of party organization ठीक है अगर हम early stage की बात करते है मतलब पहले की time पर जो हमारी parties वगेरा थी वह internally create होती थी मतलब पार्लेमेंट के अंदर ही वह create या फिर बनाई जाती थी ताकि वह common concerns के उपर या फिर एक effective campaign के लिए fight कर सके ठीक है उनको refer किया जाता था केकस party के रूप में ठीक है इनका एक नाम था केकस party केकस कोकस जो भी बोलते होंगे तो मैं केकस बोलूँगी तो कोई मजाग मतोराना ठीक है तो जब नेशनलिजम राइस हुआ फर्स्ट अफ टॉइंटी संच्योरी और जब अडल्ट फ्रेंचाइजी की जो चीजे थी मतलब जो अडल्ट फ्रेंचाइजी जब लाई गई थी ना जब इनका ब्रॉड़न अपोगी थी कि सब वोट कर सकते जो भी अडल्ट पॉपु अब यह और इस नेट होती थी आउटसाइड पारल्यमेंट के बाहर पहले की टाइम पर पार्लयमेंट के अंदर ही थी एक बना लिया उसके बाद थी के 20th century के हाफ अफ ब्रेंट सेंच्योरी के बाद यह चीजे होने लगे थी वहीं अगर आब बात करते हो मिट ट्वेंटी यह चीजे होती थी वह डीमम मुटेंट होती थी कोई एक पर्तिकुलइर पार्ली इसे कर तक है मतलब जो भॉबी पार्टी पार्टी इसे रखती थी अपनी अपील को एक पर्तिकुलर सेगमेंट ओफ-पॉपुलेशन तक ठीक है उनको डिफाइन किया जाताथा उनकी सोश तो उसकी बेसिस पर उनका था या उनको डabyan किया जाता था या फिर इंको डेफाइन किया जाता था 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 थैक है बट अगर आप लेटर हाफ एफ ट्वेटी संचॉरी के बात कर तो वहाँ पर युनिवरसल अडल्ट फ्रंचाइजी आए थी जहां पर पॉलिटिकल पार्टी एक catch-all organization के और focus करने लगे थी वह एक specific social group को नहीं target करती थी वह overall social group को target करती थी सारी ठीक है एक rainbow coalition के तरह मतला जहां पर wide variety of social groups होगी even अगर आप recent के time के बात करते हो recent past में तो information या easy communication के फैलने के बाद ठीक है बहुत easy हो गया था कि हम मतला हम जैसे जो individuals जो वोटर से वह parties के बार में study कर सकती है social media एक बहुत बड़ा माध्यम बना ताकि वह connect हो सके मतला बाकी के population से तो यह सारी चीज़े ठीक है अब जो supporter से यह सारी जो social media का connection आया था यह जो information technology broad हुए थी उसके वज़े से क्या क्या चीज़े चेंज हुए थी ठीक है सबसे पहले जो parties है वह एक society level पर ही confined नहीं थी वह online presence भी इंप्रूफ कर रही थी और जो भी parties है वह mass यह competitive characters को लूश कर रही थी कहीं ने कहीं थी कह सारे social media पर आ रहे वह कर रहे यह सारी आपके टाइम पर भी example ले लो नो तो जो हमारी जैंजी population है चलो जैंजी नहीं बोलता है बहुत भी debatable topic यह वैसा हो जाए क्योंकि हम भी वैसे ही है अगल हम millennial भी है तब भी वैसे ही है जैंजी है तब भी वैसे ही है ठीक है मानो ना मानो कुछ level तक हम है ठीक है तो लेकिन इतना है कि हम जब से social media से जुड़े हैं हम काफी ज़्यादा society से अलग नहीं हो गया like practically सोचो यह ज्यान देने के लिए मैं बोल रही हूं ठीक है बट honestly out of the topic है बट अगर देखो ना जब से social media आया we are out of the society हमें society के हर तरक में कमी लगती है like हमें family में कमी लगती है हमें society के लोगों में कमी लगती है हमें परोसियों में कमी लगती है हमें रिस्तेदारों में कमी लगती है हमें दोस्तों तक में कमी लगती है जार किसी में भी ऐसा नहीं कि कमी नहीं है मैं मानती हूं कि हर किसी में कमी है बट ह हमें ज्यादा दिखने लगी है क्योंकि हमारे पास बहुत सारी information है बहुत सारा connect होते हमें information मिल जाता इसलिए तो इसलिए हम थोड़ा बहुत तो हो चुके था इसी तरीके से बहुत से कंदर यह वाला सीन है ठीक है तो इस चाप्टर में इतना ही आपको सब समझ आगया होगा नहीं आया कुछ प्रॉब्लम है कोई confusion है तो comment section में बोच सकते हो नोट सबको हमारी साइट में मिल जाएगी तब तक के लिए बाबाई टेक एर